आपके ही अपने YouTube channel dream cric Guru में। आज हम बात करने वाले हैं जो मुकाबला होने वाला है इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में चर्चा करेंगे। साथ में दोस्तों हमने आपके लिए 10,000 का गिव अवे रखा है वीडियो में, तो गिव अवे आपके लिए कहाँ मिलने वाला है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारा Telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस आपके लिए सभी अपडेट हमारे Telegram channel पर ही मिलने वाली है। चाहे दोस्तों वो फाइनल टीम हो, जिस मैच की मैं आपके लिए वीडियो प्रोवाइड नहीं कराऊंगा उसकी फाइनल टीम आपके लिए टेलीग्राम पर मिलेगी, और साथ में आफ्टर टॉस पिच रिपोर्ट और सभी इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पर मिलने वाली है। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपके लिए टेलीग्राम की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पर वेन्यू के बारे में। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि पर्थ में मुकाबला खेले जाने वाला है। जी हाँ दोस्तों, पर्थ में मुकाबला खेले जाने वाला है, जो कि एक बैलेंस विकेट यहाँ पर मानी जा रही है। लेकिन मैं आपके लिए पहले उससे ये बता दूं कि हम यहाँ पर एक वेदर प्रिडिक्टर हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि ऐसा मौसम यहाँ पर बारिश का मौसम चल रहा है, तो अधिकतर बारिश अधिक मुकाबलों में हो रही है। आज भी लगभग 49% है बारिश के होने के। अभी करंट में बारिश चल रही है। अब देखते हैं दोस्तों मैच के टाइम तक खुलेगा या नहीं खुलेगा। अभी हालांकि 4-5 घंटे हैं हमारे पास, यदि खुलता है, वेदर खुलता है तो दोस्तों आपके लिए बहुत अच्छी बात होगी और हमारे लिए भी होगी। और इससे डायरेक्ट यदि इंडिया हारती है या इंडिया जीतती है तो पाकिस्तान दोस्तों बाहर होने की पूरी पूरी संभावना है। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर वेन्यू के बारे में। तो आप वेन्यू पर देखोगे 3 मुकाबले खेले गए, इनमें से पहले बल्लेबाजी करते हुए 1 मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए 2 मुकाबले विन किए हैं। बात करें दोस्तों यहाँ पर एवरेज के बारे में तो 142 यहाँ पर एवरेज निकल कर आता है। दोस्तों ये T20 international का बता रहा हूँ मैं, T20 domestic में कुछ एवरेज और निकल कर आता है। जी हाँ दोस्तों, T20 domestic में कुछ एवरेज और निकल कर आता है। यहाँ पर मैं इंटरनेशनल का बता रहा हूँ। आप यहाँ पर देखोगे कि हाईएस्ट 208 यहाँ पर इंग्लैंड ने बनाए थे और लोएस्ट 106 पाकिस्तान ने बनाए थे। यदि वेन्यू पर बात की जाए दोस्तों स्कोरिंग पैटर्न के बारे में, तो आप यहाँ पर देखोगे 150 और 150 से नीचे 2 बार स्कोर देखने को मिला है, 150 169 स्कोर देखने को नहीं मिला, 172 189 भी स्कोर देखने को नहीं मिला और 190 एबव एक बार स्कोर देखने को मिला है। दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा मुकाबले खेले नहीं गए हैं। जी हाँ दोस्तों, याद रखिएगा ज़्यादा मुकाबले यहाँ पर खेले नहीं गए हैं, इसलिए ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं है। लेकिन बात की जाए इस टूर्नामेंट में अभी तक खेले गए सभी मुकाबले के बारे में, इस टूर्नामेंट में अभी तक यहाँ पर 3 मुकाबले खेले गए हैं इस वेन्यू पर, उनके बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे। पहला मुकाबला यहाँ पर अफगानिस्तान और इंग्लैंड के बीच में हुआ था। तो इसमें देखोगे अफगानिस्तान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 112 पर ऑल आउट हो गई थी और इंग्लैंड ने 113 बनाकर उसे ईजी चेस कर लिया था 18.1 ओवर में। यहाँ पर देखोगे स्पिनर को पहली इनिंग्स में कोई विकेट नहीं मिला, पेस बॉलर ने 10 विकेट निकाले। सेकंड इनिंग्स में स्पिनर ने 3 विकेट और पेस बॉलर ने 2 विकेट निकाले। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर स्पिनर के 3 विकेट आपके लिए क्यों दिख रहे हैं, उसके पीछे रीजन है, क्योंकि जो इंग्लैंड की टीम है वो स्पिनर को इतना अच्छा खेल नहीं पाती और अफगानिस्तान के पास क्वालिटी स्पिनर थे। जी हाँ दोस्तों, थे और हैं भी।
इस वजह से यहाँ पर ज़्यादा विकेट स्पिनर के देखने को मिल रहे हैं। और आपके लिए मैं एक बात बता दूं कि यहाँ पर विकेट बैलेंस है। Wicket balance in the sense जितनी बल्लेबाजों के लिए मदद करेगी उतनी ही गेंदबाजों के लिए भी मदद करेगी। और गेंदबाजी में दोस्तों स्पेशल पेस बॉलर के लिए बहुत अच्छी विकेट है। जी हाँ दोस्तों, पेस बॉलर के लिए बहुत अच्छी विकेट है, तो आप पेस बॉलर यहाँ पर ट्राई कर कर चल सकते हो। बात करें दोस्तों अगला मुकाबला जो श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया की तरह बीच में खेला गया था। एक समय ऐसा लग रहा था दोस्तों कि श्रीलंका मुकाबला जीत गई, लेकिन मार्कस स्टोइनिस की वो इनिंग्स 18 गेंदों में 59 रन की दोस्तों, वो शायद वर्ल्ड कप की बेस्ट इनिंग्स हो सकती है। आप मुझे कमेंट कर कर बताइएगा आपको वर्ल्ड कप की बेस्ट इनिंग कौन सी लगती है, मार्कस स्टोइनिस की वही वाली इनिंग्स वर्ल्ड कप की बेस्ट इनिंग्स है या कोई और भी इससे आगे खेल कर देगा। उसके बाद बात की जाए दोस्तों यहाँ पर कि ऑस्ट्रेलिया ने 158 बनाकर चेस कर ली थी। यहाँ पर देखोगे आप पहली इनिंग्स में स्पिनर ने 1 विकेट निकाला और सीम बॉलर ने 3 विकेट निकाले। वहीं यदि बात की जाए दोस्तों यहाँ पर सेकंड इनिंग्स में तो 1, 2 और 1, तो यहाँ पर भी ज़्यादा दोस्तों कुछ खास स्पिनर को मिला नहीं। अगला मुकाबला जो जिम्बाब्वे और पाकिस्तान का खेला गया था दोस्तों, एक मैच चेंजिंग मतलब वर्ल्ड कप का मैजिक मोमेंट में यहाँ पर इन्हें कहूँगा। आप देखोगे यहाँ पर जिम्बाब्वे ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 130 बना पाए थे और पाकिस्तान मात्र 129 बना पाया। जी हाँ दोस्तों, 129 बना पाया। यहाँ पर देखो फर्स्ट इनिंग में 3 विकेट स्पिनर ने निकाले तो 5 विकेट पेस बॉलर ने। और बात की जाए दोस्तों सेकंड इनिंग्स में स्पिनर ने 3 विकेट जो कि सिकंदर रजा ने निकाले थे सभी 3 विकेट, और सीम बॉलर ने 4 विकेट निकाले थे। तो ये कुछ दोस्तों वेन्यू का लेखा जोखा है। यहाँ पर एक एवरेज विकेट है लेकिन पेस बॉलर के लिए साथ में ही मदद मिलेगी। और दोस्तों बारिश के बारे में मेरे पास जो भी अपडेट आएगी वो मैं आपके लिए टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम ज्वाइन करना हमारा बिल्कुल मत भूलिएगा। अब हम बात करते हैं प्लेयर बाय प्लेयर एनालिसिस। आपने दोस्तों थंबनेल में देखा होगा क्या राहुल की जगह किसी और को मौका मिलने वाला है, लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों नहीं मिलेगा। राहुल आपके लिए खेलते हुए नजर आ जाएंगे, क्योंकि ठीक है दोस्तों 2 मुकाबले में फेल हुए हैं, ज़्यादा फेल हुए नहीं हैं, प्लेयर बहुत शानदार हैं, तो राहुल को बिल्कुल डेफिनेटली आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। आप देखोगे कि यहाँ पर 9 रन और 4 रन इनिंग्स इन्होंने दोनों ही मुकाबलों में फेल होने वाले खेली थी, लेकिन हेड टू हेड बात की जाए 2 मुकाबलों में 108 रन बनाए अफ्रीका के खिलाफ, 108 का एवरेज और स्ट्राइक रेट भी दोस्तों ठीक ठाक है 128 का। उसके बाद रोहित शर्मा रिसेंटली नीदरलैंड के खिलाफ 53 बनाए थे दोस्तों, भले ही इतनी बड़ी टीम नहीं थी लेकिन दोस्तों वहाँ पर रोहित शर्मा का कॉन्फिडेंस वापस आया था। नीदरलैंड के खिलाफ 53 रन बनाए, उसके बाद पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने 4 रन बनाए थे। हेड टू हेड यदि अफ्रीका के खिलाफ देखोगे तो अच्छा इनका रिकॉर्ड है, 16 मुकाबलों में 408 रन इन्होंने बनाए अफ्रीका के खिलाफ और 28 का एवरेज है, 130 का इनका स्ट्राइक रेट है। तो रोहित शर्मा को आप ट्राई कर सकते हो दोस्तों। शुरुआत में लेफ्ट हैंडर बॉलर इन्हें परेशान कर सकता है और मेरे हिसाब से अफ्रीका में अभी कोई लेफ्ट हैंडर बॉलर नहीं है। जी हाँ दोस्तों नहीं है, लेकिन इन्हें थोड़ी परेशानी आई रवाडा के सामने। जी हाँ दोस्तों, रवाडा के सामने थोड़ी सी परेशानी आ सकती है। और दोस्तों बात की जाए किंग कोहली के बारे में, जो कि हमें वर्ल्ड कप में जिंदा रखा है दोस्तों, इन्होंने ही रखा है। जी हाँ दोस्तों, वर्ल्ड कप में जिंदा इन्होंने ही रखा है, किंग कोहली ने
वर्ल्ड कप में जिंदा रखा है। कोहली का आप देखोगे 62 रन और 82 रन की दो इनिंग्स दोनों ही मुकाबलों में शानदार खेल कर दिए हैं। जी हाँ दोस्तों, अब आप मुझे कमेंट कर कर बताइएगा, मैंने आपसे वहाँ क्वेश्चन किया था कि क्या कोहली की इनिंग्स क्या इनिंग्स दोस्तों मार्कस स्टोइनिस की वर्ल्ड कप की बेस्ट इनिंग्स थी या कोहली की, आप मुझे कमेंट कर कर बताइएगा। जी हाँ दोस्तों, कोहली का आप देखोगे दोनों ही मुकाबलों में शानदार फॉर्म में है, तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई तो कर सकते हो। 12 मुकाबलों में 306 रन है दोस्तों इनके खिलाफ, और वहीं आप देखोगे तो 38 का एवरेज है और स्ट्राइक रेट भी इनका बहुत अच्छा है। तो अभी सबसे बेस्ट बल्लेबाज इन तीनों में निकल कर आए हैं दोस्तों, जो कि आपके लिए इनके खिलाफ खेलते हुए नजर, मतलब कोहली अपने पूरे दोस्तों फॉर्म में है। जी हाँ दोस्तों, कोहली बिल्कुल अपने पूरे फॉर्म में है। आप इनका देखोगे तो दोनों ही मुकाबलों में शानदार इनिंग्स खेली है और मुझे आप कमेंट कर कर भी बता सकते हो कि इस मुकाबले में एक कितने रन बना सकते हैं। उसके बाद बात की जाए दोस्तों सूर्य कुमार यादव 51 रन की इनिंग्स मात्र 25 बॉलों में खेली थी और उसके बाद 15 रन, दो इनिंग्स इन्होंने शानदार खेल कर दी हैं। आप यदि सूर्य कुमार यादव का देखोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि 3 मुकाबलों में 119 रन बनाए दोस्तों इनके खिलाफ और उसमें 59 का इनका एवरेज रहा है, तो बहुत शानदार इनका एवरेज रहा है। साथ में 195 का स्ट्राइक रेट भी है, ऑलमोस्ट 200 का। अभी दोस्तों इंडिया में कोई यदि हार्ड हिटर है, जी हाँ दोस्तों हार्ड हिटर कह लीजिएगा या फिर फिनिशर कह लीजिएगा, जो कि इस स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करता है, तो वो अभी मात्र सूर्य कुमार यादव ही हैं। उसके बाद बात की जाए हार्दिक पांड्या के बारे में। हार्दिक पांड्या दोस्तों पाकिस्तान के खिलाफ अच्छी बल्लेबाजी प्लस गेंदबाजी की। जी हाँ दोस्तों, कोहली के साथ इन्होंने काफ़ी मैच्योरिटी से इनिंग्स खेली थी और उसके बाद दोस्तों लास्ट मुकाबले में विकेट नहीं मिला और बल्लेबाजी इनकी आई नहीं। जी हाँ दोस्तों, बल्लेबाजी आई नहीं और विकेट इन्हें मिला नहीं लास्ट मुकाबले में। प्लेयर बहुत शानदार हैं। यदि इनका देखोगे अफ्रीका के खिलाफ 10 मुकाबलों में 165 रन इन्होंने बनाए, 41 का एवरेज है। उसके बाद 139 का स्ट्राइक रेट भी है, मतलब अफ्रीका के खिलाफ बहुत अच्छा ये खेलते हैं। और यदि आप यहाँ पर देखोगे तो 8 मुकाबलों में 5 विकेट हैं। जी हाँ दोस्तों, 8 मुकाबलों में 5 विकेट हैं, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं हार्दिक पांड्या। ऑलराउंडर सेक्शन में आपके लिए नजर आ जाएंगे, आप बिल्कुल डेफिनेटली इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। अब बात की जाए दिनेश कार्तिक की। जी हाँ दोस्तों, दिनेश कार्तिक के बारे में चर्चा करें तो इनकी एक मुकाबले में बल्लेबाजी, इसमें एक रन बनाया था पाकिस्तान के खिलाफ और बहुत गैर जिम्मेदाराना शॉट खेलकर आउट हुए थे, उससे हम मुकाबला हार भी सकते थे। इस बात से मैं बहुत ज़्यादा नाराज़ हूँ दोस्तों। आपको क्या लगता है कि दिनेश कार्तिक और अच्छा कर सकते थे वहाँ पर, तो मुझे वीडियो पर कमेंट कर कर बताइएगा। उसके बाद बात की जाए, इन्होंने इनके खिलाफ 12 मुकाबलों में 215 रन बनाए हैं, 35 का एवरेज है। दोस्तों 35 का एवरेज क्यों है कि कोई अधिकतर ये not out जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, अधिकतर ये not out जाते हैं। इनका स्ट्राइक रेट भी देखोगे तो 150 है। आप यदि इंडिया के लास्ट के तीन बल्लेबाजों का स्ट्राइक रेट देखोगे तो आप देखोगे कि यहाँ पर 195, 139 और 150। जी हाँ दोस्तों, कुछ ऐसा स्ट्राइक रेट है। उसके बाद बात की जाए अक्षर पटेल के। अक्षर पटेल के बारे में यदि चर्चा की जाए तो अक्षर पटेल का आप देखोगे 2 विकेट यहाँ पर एक ओवर किया था और इसमें ही दोस्तों इन्होंने रन दिए थे 21 रन, तो दूसरा ओवर इनसे कराया ही नहीं गया। ग्रैंड लीग की शानदार चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो। जी हाँ दोस्तों, स्मॉल लीग में आप इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग की शानदार चॉइस है। आप देखोगे तो अक्षर पटेल ने 11 मुकाबलों में दोस्तों हेड टू हेड में 44 रन बनाए हैं। बल्लेबाजी से कुछ खास नहीं किया, लेकिन गेंदबाजी से 11 मुकाबलों में 6 विकेट निकाले हैं। मतलब अक्षर पटेल इतने कारगर सिद्ध नहीं है दोस्तों अफ्रीका के खिलाफ, और चूंकि पेस विकेट हैं तो आप यहाँ पर स्मॉल लीग में तो इन्हें अवॉइड कर कर चल ही सकते हो। रविचंद्रन अश्विन के बारे में चर्चा की जाए तो 2 विकेट और दोस्तों जो 1 रन बनाया, अब वो पता नहीं 1 रन था या चौका था, उस पर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है, तो वो काफ़ी महत्वपूर्ण था। वो एक रन दोस्तों रन ऑफ the tournament में कहूँगा। इनका यदि देखोगे 9 मुकाबलों में अफ्रीका के खिलाफ 10 विकेट हैं और 21 का इनका एवरेज है। जी हाँ दोस्तों, 21 का इनका एवरेज है। उसके बाद यदि बात की जाए भुवनेश्वर कुमार, अच्छी गेंदबाजी की है दोस्तों, शुरुआत में अपनी गेंदबाजी से बल्लेबाजों को नचाते हुए नजर आए हैं। इनका देखोगे 2 विकेट लास्ट मुकाबले में निकाले, इससे पहले 1 विकेट निकाला था, 20वें ओवर में निकाला था, 19वां ओवर इनसे नहीं फेंकवाया गया। इसके बाद यदि आप देखोगे 11 मुकाबलों में 14 विकेट इनके हैं और दोस्तों 15 का एवरेज है। बहुत इंपॉर्टेंट गेंदबाज हैं, आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। दोस्तों यदि थोड़ी भी स्विंग मिलती है ना तो भुवनेश्वर कुमार आपके लिए काफ़ी खतरनाक गेंदबाज हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, यदि थोड़ी सी भी स्विंग मिलती है तो। उसके बाद अर्शदीप सिंह ने भी अच्छी गेंदबाजी की है, 2 विकेट और 3 विकेट। यहाँ पर देखोगे हेड टू हेड 2 मुकाबलों में 5 विकेट निकाले हैं, तो बिल्कुल इनका तो ट्राई करना हमें बनता है small league plus grand league में। मोहम्मद शमी दोनों ही मुकाबलों में एक एक विकेट निकाले हैं, इनके खिलाफ 2 इनिंग्स में 1 विकेट निकाला है। लेकिन मैं आपके लिए बता दूं, मोहम्मद शमी और अर्शदीप सिंह दोनों ही आपको डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, दोनों ही डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे, तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों को ट्राई कर सकते हो। यदि भुवनेश्वर कुमार पर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज आप सेफ ऑप्शन के साथ इनके साथ जा सकते हो। अब बात करें अफ्रीका की दोस्तों प्लेयर बाय प्लेयर एनालिसिस के बारे में। यहाँ पर आप देखोगे टेम्बो बमूबा की तो टीम में जगह ही नहीं बनती, फिर भी इन्हें खिलाया जा रहा है। और सबसे बड़ी हैरानी की बात तो यह है कि ये कैप्टन है, तो आप इन्हें तो अवॉइड कर कर चल सकते हो अपनी small league plus grand league की टीम में। इसके बाद Quinton de Kock important player है, नोट करिएगा। जी हाँ दोस्तों, इंपोर्टेंट प्लेयर है, नोट करिएगा। इंडिया के खिलाफ जो सीरीज हुई थी उसमें तो इन्होंने इतना खास नहीं किया था, लेकिन यहाँ पर आप देखोगे 63 रन और ये 47 रन मात्र 12 या 15 गेंदों में बनाए थे। जी हाँ दोस्तों, 12 या 15 गेंदों में मात्र ये 47 रन बनाए थे जिम्बाब्वे के खिलाफ। दोस्तों वो मैच के वर्षा के कारण मैच दोस्तों यहाँ पर बाधित हुआ था। इंडिया के खिलाफ देखोगे 9 मुकाबलों में 311 रन है, 51 का एवरेज है। बहुत अच्छा बल्लेबाजी करते हैं दोस्तों इंडिया के खिलाफ और 142 के स्ट्राइक रेट है। तो डेफिनेटली आप इन्हें small league plus grand league की टीम में ट्राई कर सकते हो और ग्रैंड लीग की टीम में एक आधा टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो। स्मॉल लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन मैं आपके लिए बता दूंगा। उसके बाद बात की जाए राहुल रॉसो। राहुल रॉसो के देखोगे इंडिया के खिलाफ दोस्तों एक रिसेंट 100 लगाकर आए थे, बैक टू बैक 100 लगाने वाले T20 में एकमात्र बल्लेबाज अभी हैं दुनिया में। जी हाँ दोस्तों, देखोगे 109 रन लास्ट मुकाबले में बनाए थे। हालांकि वो बांग्लादेश के खिलाफ आए थे, लेकिन बांग्लादेश भी अब दोस्तों वो बांग्लादेश नहीं रही है जो पहले हुआ करती थी। इनका देखोगे 3 मुकाबलों में 100 रन इन्होंने बनाए हैं दोस्तों इंडिया के खिलाफ, जो कि 100 लगाकर आए थे, मात्र 100 ही लगाए थे। उससे पहले दोनों ही मुकाबलों में 0-0 पर ही आउट हुए थे। जी हाँ दोस्तों, वो भी मनोवैज्ञानिक दबाव रहेगा, लेकिन रिसेंटली अच्छी फॉर्म में है, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और ग्रैंड लीग की टीम में तो कम से कम आप इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो। 196 का इनका स्ट्राइक रेट है इंडिया के अगेंस्ट। उसके बाद बात की जाए दोस्तों एडन मार्कराम। एडन मार्कराम दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट कब हो जाते हैं, तब इनके शुरू से एक या दो विकेट जल्दी गिर जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, हार्ड हिटिंग के लिए इन्हें ऊपर नहीं पहुंचाएंगे। यदि 12 या 13 ओवर तक इनकी बल्लेबाजी आती है तो दोस्तों इन्हें नीचे डिमोट कर दिया जाएगा, लेकिन उससे पहले ऊपर बल्लेबाजी आती है तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा एडन मार्कराम बल्लेबाज अच्छे हैं। आप देखोगे यहाँ पर इंडिया के खिलाफ 3 मुकाबलों में 58 रन बनाए हैं और 29 का इनका दोस्तों एवरेज है और स्ट्राइक रेट भी ठीक ठाक है। तो एडन मार्कराम को बिल्कुल डेफिनेटली आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इन्हें हम ट्राई करेंगे क्योंकि इंडिया की बॉलिंग अच्छी है और हम विकेट की सिचुएशन काफ़ी रीड करेंगे। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस आपको सभी कुछ इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम ज्वाइन करना हमारा बिल्कुल मत भूलिएगा। उसके बाद बात की जाए दोस्तों स्टब्स के बारे में। स्टब्स हार्ड हिटर के तौर पर दोस्तों जाने जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, हार्ड हिटर के तौर पर जाने जाते हैं। इनका आप देखोगे तो 7 रन, फिर यहाँ पर बल्लेबाजी नहीं आई दोस्तों। हिटिंग के लिए इन्हें ऊपर बल्लेबाजी में प्रमोट किया जाता है। तो ग्रैंड लीग की शानदार चॉइस है। इंडिया के खिलाफ 5 मुकाबलों में 23 रन की हैं, कुछ खास इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं किया, सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है। स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई मत करिएगा। वैन पार्नेल गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी से दोनों से ही अच्छा कर कर दे रहे हैं। इनका देखोगे आप 10 मुकाबलों में दोस्तों 61 रन बनाए हैं बल्लेबाजी से और 10 मुकाबलों में 6 विकेट चटकाए हैं। लेकिन प्लेयर अभी अच्छे हैं, अभी रिसेंटली इनका फॉर्म भी अच्छा रहा है। तो वैन पार्नेल को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं। उसके बाद बात की जाए दोस्तों केशव महाराज। केशव महाराज ने जिस तरीके से एक मुकाबले में इंडिया के खिलाफ बल्लेबाजी की थी जब टॉप ऑर्डर कोलैप्स हो गया था अफ्रीका का, काफ़ी सराहनीय थी। आप देखोगे 8 मुकाबलों में 8 विकेट हैं इंडिया के खिलाफ इनके और 17 का इनका एवरेज है। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं केशव महाराज, आप डेफिनेटली इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, केशव महाराज को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं। लेकिन आपको सिर्फ ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई करना है। स्मॉल लीग के लिए हमारे पास दो फास्टर अच्छे हैं, कंगीसो रबाडा और एंड्रेस नॉटर्स, दो शानदार फास्टर हैं।
आप देखोगे रबाडा का एक विकेट निकाला लास्ट मुकाबले में और उससे पहले इन्हें विकेट नहीं मिला था। दोस्तों 2 ओवर वहां पर गेंदबाजी की थी और बारिश में गेंदबाजी इतनी अच्छी होती भी नहीं है, कोई भी गेंदबाज हो। इंडिया के खिलाफ देखोगे 13 मुकाबलों में 8 विकेट निकाले 11 मुकाबलों में, तो मतलब इंडिया के खिलाफ इतनी अच्छी गेंदबाजी इन्होंने की भी नहीं है, लेकिन प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद बात की जाए एनरिच नॉर्टजी के बारे में। एनरिच नॉर्टजी के बारे में चर्चा करें तो लास्ट मुकाबले में 4 विकेट, फिर 1 विकेट। आप देखोगे इंडिया के खिलाफ 8 मुकाबलों में 5 विकेट। चूंकि ज़्यादातर मुकाबले इंडियंस विकेट पर खेले गए, ओवरसीज कंडीशन पर खेले नहीं गए। यहाँ पर इस कंडीशन में दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर ही हो सकते हैं, तो आप इन्हें जरूर अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद बात की जाए तबरेज़ शम्सी, दोनों ही मुकाबलों में 5 विकेट निकाले, लेकिन अब दोस्तों इंडिया के खिलाफ इन्हें जगह मिलेगी या नहीं मिलेगी? इंडिया के खिलाफ इंडिया में भी इन्हें जगह नहीं मिली थी। जी हाँ दोस्तों, इस बात को आप याद रखकर चलिएगा। तो नुंगड़ी एंगड़ी या फिर मैक्रो जेंसन, इन दोनों में से किसी को मौका मिल सकता है। अब किसे मौका मिलेगा उसके बारे में अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर मिलेगी, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अब मैंने आपके लिए एक कॉम्बिनेशन रेडी कर कर रखा है उसके बारे में। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन के बारे में चर्चा करें उससे पहले यदि आपने अभी तक My Fab11 download नहीं किया, डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर आपके लिए RAJ123 code डालना है यदि मांगता है। कोड डालने से आपको क्या होगा दोस्तों कि एक तो 100 रुपये का कैश बोनस मिल जाएगा। उसके बाद आप दोस्तों जो लीग में आपके लिए बता रहा था कि फ्री 10,000 का फ्री गिव अवे, जी हाँ दोस्तों 10,000 का जो फ्री गिव अवे उसमें आप पार्टिसिपेट कर पाओगे। तो प्लीज़ आप एक बार डाउनलोड कर कर कोड डालकर जरूर देखिएगा, आपको ये सभी प्रॉफिट मिलने वाले हैं। तो आप डाउनलोड कर सकते हो My Fab11, link आपके लिए डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। साथ में ही दोस्तों टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जी हाँ दोस्तों, टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, टेलीग्राम की लिंक भी आपके लिए डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं हमारी टीम के फाइनल प्रीव्यू के बारे में। तो आपके लिए फाइनल प्रीव्यू यहाँ पर आप देख सकते हो, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि 1 लाख सब्सक्राइबर का टारगेट आपको जल्द से जल्द पूरा करना है। जी हाँ दोस्तों, 1 लाख सब्सक्राइबर का टारगेट आपको जल्द से जल्द पूरा करना है। तो अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करिएगा और अपने फ्रेंड से बोलिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा। आप यहाँ पर देख सकते हो क्वांटन डिकॉक को ट्राई किया है, विराट कोहली हैं, सूर्य कुमार यादव, राहुल रासो और दोस्तों यहाँ पर रोहित शर्मा है। बात की जाए ऑलराउंडर सेक्शन में हार्दिक पांड्या है, एडन मार्कराम है और वेन पार्नेल को अपनी टीम में ट्राई किया है। अर्शदीप सिंह है दोस्तों, एंड्रेस नॉटर्जी हैं और कंगीसो रबाडा। दोस्तों यदि यहाँ पर आप इनमें से किसी बल्लेबाज को मिस कर कर, जी हाँ दोस्तों किसी बल्लेबाज को ड्रॉप कर कर यदि आप ट्राई करना चाहते हो दोस्तों, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा गेंदबाज इंडिया का समी, तो वो आप अपनी तरफ से कर सकते हो, या रोहित शर्मा की जगह आप दोस्तों KL Rahul को भी ट्राई कर सकते हो। ये कुछ आप अपनी तरफ से चेंजेस कर सकते हो। और फिलहाल की स्थिति में मैंने captain vice captain Virat Kohli और क्वांटन डिकॉक को रखा है, लेकिन दोस्तों मैं आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर पिच के अकॉर्डिंग कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकता हूं, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।